ओम शांति। आज 23 सितंबर 2022 है। तूफान को तोहफा बनाना, ये बाबा हमेशा मुरली में कहते हैं, लेकिन कैसे बन सकता है तूफान तोहफा, इस बात को हम आज के Slogan के ज़रिए जानेंगे। नाव और खिवैया मजबूत हो तो तूफान भी तोहफा बन जाते हैं। कई मुरलियों में नाव और खिवैया का भावार्थ बाबा अलग-अलग बताते हैं। कई बार बाबा कहते नाव है शरीर और खिवैया है आत्मा, और कभी-कभी बाबा कहते नाव है आत्मा और खिवैया भगवान परमात्मा, मैं स्वयं। आज के Slogan में नाव और खिवैया का अलग ही भावार्थ है। नाव माना मन और खिवैया माना बुद्धि। जब दोनों ही मन बुद्धि मजबूत हो तो तूफान तोहफा बन जाएगा। मन रूपी नाव को हम कैसे मजबूत बना सकते हैं? मन में यदि दृढ़ता की शक्ति हो, हिम्मत के संकल्पों के किले मजबूत हो, तो ये है मन रूपी नाव को मजबूत बनाना। और दूसरा जो कहा खिवैया, बुद्धि खिवैया को हम कैसे मजबूत बना सकते हैं? जब बुद्धि में निश्चय कायम हो कि हमारा विजय निश्चित है, कोई टाल नहीं सकता, ये अटल विजय हमारे लिए सदा ही लिखा हुआ है, विजय ही हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इस बात पर संपूर्ण निश्चय हो और इस बात पर भी निश्चय हो कि भगवान मेरा साथी है, भाग्य मेरा साथ देता है, तो ये है खिवैया यानी बुद्धि की ताकत। तो दोनों ही मन और बुद्धि को निश्चय की शक्ति से और दृढ़ता की शक्ति से मजबूत बना लेते हैं तो तूफान भी तोहफा बन जाता है। तूफान माना हलचल की परिस्थिति और तूफान को तोहफा बनाना माना उस हलचल की परिस्थिति में अपने मन और बुद्धि को अचल बना करके हलचल के जो परिस्थिति के पीछे, पर्दे के पीछे जो कल्याण समाया हुआ है, उस कल्याण को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ना, क्योंकि कल्याण ही तोहफा है। इसलिए अपने मन और बुद्धि को मजबूत बना करके तूफान से भी तोहफा प्राप्त करें। यही है नाव और खिवैया को मजबूत बनाना। ओम शांति।